हेलो एंड welcome. बहुत टाइम बाद हम आपके सामने आए हुए हैं। आप सबको वैसे पता ही होगा कि फ्राइडेज़ के दिन हमारे पेड कोर्सेज का एग्ज़ाम होता है। आज है फ्राइडे, आज हमें थोड़ा सा टाइम मिला आपके लिए। आप कोई भी टॉपिक चूज कीजिए, ये आपके सामने सिलेबस है। हम आपको वीडियो बना के देंगे, दो से चार घंटे के अंदर अंदर हम आपको उस टॉपिक पे वीडियो बना के देंगे। नीचे कमेंट कीजिए आपको कौन सा टॉपिक का वीडियो चाहिए, ठीक है। आपको मैंने बोला था कि आपको हम पढ़ाएंगे, लेकिन क्या करें, इतने सारे बच्चे आए हैं पेड कोर्सेज में कि वहां पे हम पूरी तरह टाइम नहीं दे पा रहे हैं, उनके क्वेरीज को हम पूरी तरह हैंडल नहीं कर सकते हैं, जिस वजह से हम पेड फ्री में बिल्कुल भी नहीं आए बहुत टाइम से। लेकिन हाँ, एक तो एग्जाम अभी आपका है नहीं, वो मसला भी है। दूसरा ये कि हम आपके लिए क्रैश कोर्स जल्दी लाएंगे, जो कि पेड के लिए भी होगा, फ्री के लिए भी होगा। और क्रैश कोर्स में बैक टू बैक वीडियोस आपको मिलेंगे, लेकिन क्रैश कोर्स में वीडियोस मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ JKSSB को टारगेट करते हुए। वहां पे बहुत ज़्यादा डिटेल में और बहुत ज़्यादा चीज़ें हम वहां पे गारंटी नहीं है। जैसे कि पेड कोर्सेज में हम डिटेल में जाते हैं, क्रैश कोर्स में हम डिटेल में नहीं जाएंगे। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं सोचना कि सर क्रैश कोर्स में आप कुछ पढ़ाओगे नहीं, जितना आपने कहीं से पढ़ा होगा ना या खुद से पढ़ा होगा, क्रैश कोर्स में उससे ज़्यादा ही होगा, ठीक है। अब यहां तक तो ठीक है। अब मैं आज, आज आपको यह भी बताना चाहूंगा कि पिछली फ्राइडे को जो हमने एग्जाम लिया था पेड कोर्सेज का, वो पेपर मैं आपको दिखाऊंगा, जिससे आपको अंदाजा होगा कि किस तरह से पेपर आता है, JKSSB क्या पूछ सकता है। आपको यह भी अंदाजा होगा कि आप कंपटीशन में कहां पे खड़े हो। आपको यह भी अंदाजा होगा कि जहां पे आपने पढ़ा है, चाहे ऑनलाइन पढ़ा है, ऑफलाइन पढ़ा है, खुद से किताबों से पढ़ा है, कहीं से भी पढ़ा है, तो आपको अंदाजा होगा कि आप कहां पे हो, कितना आपने पढ़ा है, कितना ज्यादा पढ़ा है, कितना कम पढ़ा है। कहीं ऐसा ना हो कि आप एग्जाम हॉल में बैठो और एग्जाम हॉल में फिर आपको अस-, असली पता चले कि आपने कितना कम ज्यादा पढ़ा है। इसलिए बहुत जरूरी है अपने आप को पहचानना कि आप कहां पे खड़े हो। जो पेपर हमने आपको दिखाएंगे अभी हम पेपर पुराने फ्राइडे का जो पेपर है, अब आज की फ्राइडे का पेपर तो हम आपको नहीं दिखाएंगे, कुछ दिन बाद ही दिखाएंगे। जो पिछली फ्राइडे का पेपर हमने लिया था पेड कोर्सेज में, उसमें हमने पहला पहला टॉपिक खत्म किया था एक हफ्ते में। जैसे कि पेड कोर्सेज में आपको यहां से सवाल आएंगे, बाकी नहीं मिलेगा आपको। यहां पे सर ने थोड़ी प्रोबेबिलिटी पढ़ाई हुई है, शायद खत्म की हो थी, लेकिन मैक्सिमम पढ़ाया था शायद, तो वहां से सवाल आएंगे आपको। इकोनॉमिक्स में आप देख लीजिए, ये खत्म हो गया था पहले वीक में, तो यहां से आपको सवाल देखने को मिलेंगे। कंप्यूटर में भी हमने पहला टॉपिक ही उठाया था, तो ये भी आप देख लीजिए, सवाल यहीं से आएंगे। अकाउंटेंसी एंड बुक कीपिंग भी शायद सर ने यही पढ़ाया था, शायद टच इक्वेशन कम ही किया था, शायद यही पढ़ा था, नहीं तो इक्वेशन भी टच किया होगा, ज़्यादा मैंने नहीं देखा अकाउंटेंसी सर ने कितना पढ़ाया।
तो वहाँ से भी सवाल आएंगे आपको अभी पेपर में। और साइंस में भी सर ने शायद ये पढ़ाया है, ये टॉपिक पढ़ा है, हाँ ये टॉपिक पढ़ा है, तो वहाँ से ही आपको सवाल आएंगे। तो JKSSB के हिसाब से 120 क्वेश्चन 2 घंटे में हमने पेड कोर्सेज को दे दिए थे। अब यहाँ से बाकी चीज़ें हमने अभी एग्जाम नहीं लिया, अभी वो नहीं पढ़ा है, तो इसलिए, इसलिए, इसलिए आपको सिर्फ जो मैंने अंडरलाइन की चीज़ें उसके रिलेटेड आपको टॉप आप और आपने ये सारी चीज़ें पढ़ी होंगी। ये पहली पहली लाइन है ना यार, हर एक, हर एक, हर एक पोर्शन की पहली पहली लाइन है, आपने ये चीज़ें पढ़ी होंगी कहीं ना कहीं, तो आपको दूर से पता चलेगा, दूर से अंदाजा होगा कि आपने कितना कवर किया हुआ है, ठीक है। तो बाकी चीज़ें पेपर में नहीं है, इसी में है, लेकिन 120 क्वेश्चन है 2 घंटे में, वो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। लेकिन, आ, ये डिस्कशन से पहले ये भी बताऊं मैं आपको कि JKSSB पं-, JKSSB PANCHAYAT ACCOUNTS ASSISTANT की कोचिंग फ्री में हम कराएंगे, क्रैश कोर्स, वो मैं आपको बताऊंगा कब कराएंगे। अभी तो एग्जाम है नहीं, लेकिन एग्जाम से पहले कराएंगे और आपसे वादा है पूरा सिलेबस कंप्लीट कराएंगे, लेकिन क्रैश कोर्स के हिसाब से, क्योंकि ये नाइंसाफी होगी ना, हम आपको बहुत डिटेल में और बहुत ज़बरदस्त पढ़ाए, पेड कोर्सेज को भी पढ़ाए, आपको भी पढ़ाए। पेड कोर्सेज ऊपर से प्रेशर कर रहे हैं, सर आप क्यों लेक्चर दे रहे हो यहाँ पे, हम अगर आपको लेक्चर देंगे तो ये भी मसला है। अब ये भी बताना चाहूँगा मैं कि सुपरवाइज़र के पोस्ट जो है वो उनके एग्जाम होने वाला है, इसलिए सुपरवाइज़र का भी फ्री में लॉन्च हो रहा है यूट्यूब पे फिलहाल, ठीक है। अब यहां तक तो चीज़ें क्लियर है। अब मैं, आ, हाँ, जेके बैंक की भी कोचिंग हम आपको जल्दी कराएंगे, 20 तारीख को बोल रहे हैं ना पेपर, अ, ये, आ, ये, ए, ये ना, ये फॉर्म भरने के, फॉर्म भरने का टाइम है। लेकिन जेके बैंक की हमने कोचिंग बहुत बार कराई हुई है, कुछ वीडियोस नीचे हैं, कश्मीरी लैंग्वेज में है, आप वो देख लीजिए नीचे जाके। और हाँ चलिए हम आपको लेते हैं कि पेपर हमने पहले फ्राइडे के, मतलब पहले वीक में जितना पढ़ा उसमें जो हमने पेपर बनाया है वो कैसा है। ओके चलिए देख लेते हैं। तो ये रहा आपके सामने paper JK PANCHAYAT ACCOUNTS ASSISTANT का, ठीक है, TEST PAPER 1 जो पहले हफ्ते हमने पढ़ाया। अब यहाँ पे आप देख लीजिए 120 मार्क्स है, 2 घंटे हैं, पहले कंप्यूटर के 30 मार्क्स और फिर बाकी चीज़ें हम देखेंगे। जो जो मैं पढ़ाता हूँ मैं डिस्कस सिर्फ उतना ही करूँगा, बाकी टीचर्स को भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो भी वीडियो बनाएं जो ये पेपर दिया गया था। अब यहाँ तक तो ठीक है, देख लीजिए। पहली बात यह है कि पहला क्वेश्चन ये था कि किसने डिस्क्राइब किया feature read one card at a time of tabulating machine. ये मैंने पढ़ाया हुआ है आराम से, हरमत होलेरिथ इसका आंसर है। अब दूसरा क्वेश्चन कि पहला general purpose electronic computer for commercial use कौन है, ये भी मैंने पढ़ा है, यूनिवैक है। उसके बाद है पंच्ड कार्ड्स को और क्या बोला जाता है, उनको होलेरिथ कार्ड्स भी बोला जाता है। यहाँ पे वैसे कार्ड्स लिखना था क्योंकि देखो इसमें कुछ एरर्स भी हैं, बीच-बीच में मैं बता दूंगा, क्योंकि जो हमारा टाइपिंग वाला बंदा था उसने टाइप कर लिया, टाइपिंग के बाद हमने ज़्यादा चेक नहीं किया क्योंकि हमें लगा था शायद टाइपिंग उन्होंने एक्यूरेट की होगी। तो देख लीजिए कि पंचड कार्ड्स को होलेरिथ कार्ड्स भी बोलते हैं, आईबीएम कार्ड्स भी बोलते हैं, तो आंसर आएगा ये, ठीक है।
थर्ड क्वेश्चन का। और उसके बाद इंडिया का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर कौन है बताइए। तो बहुत के दिमाग में ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, मगर ये है आंसर, ठीक है, प्रत्युष, ओके। और उसके बाद है super computer would be easy you sorry super computer would be used for which of the following applications. ये मैंने आपको बताया कि ये जो सुपर कंप्यूटर्स है वो किसके लिए इस्तेमाल ज़्यादा यूज होते हैं, वेदर मतलब साइंटिफिक पर्पस के लिए, ठीक है। ये मैंने आपको बताया हुआ है, आपने भी ये फ्री में पढ़ा ही पढ़ी हुई है, कुछ चीज़ें पढ़ी हुई है, जैसे कि ये वाला, ये वाला क्वेश्चन नहीं पढ़ा होगा, ये वाला शायद नहीं पढ़ा होगा, तो कुछ चीज़ें नहीं पढ़ी होंगी, लेकिन बहुत सारी चीज़ें पढ़ी होंगी फ्री में भी, क्योंकि ये लेक्चर्स अवेलेबल हैं फ्री में भी। अच्छा, उसके बाद क्वेश्चन है क्या आप करेक्ट, करेक्ट ऑर्डर दीजिए on the base of cost of computers. वैसे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा एरर है क्योंकि ऐसे होना चाहिए था, ठीक है, ऐसे होना चाहिए था, तो ये मैं बोलूँगा ये मिसप्रिंट हुआ है इसके ऑप्शंस में, तो छोड़ दीजिए इस क्वेश्चन को। उसके बाद मॉडर्न फादर ऑफ कंप्यूटर, ये आप सबको पता ही होगा कौन है, एलन ट्यूरिंग है, ठीक है। और उसके बाद विच कंप्यूटर केम फर्स्ट, ये भी आप सबको पता ही होगा, मैकेनिकल कंप्यूटर्स। और उसके बाद है कि यहाँ तक तो हो गया। अच्छा, उसके बाद size of computer during the five generation, five generation में साइज ऑफ कंप्यूटर क्या हुआ। अब इसमें दिमाग में कंफ्यूजन होगा कि इसमें क्या आएगा, डिक्रीज्ड आएगा कि स्लोली डिक्रीज्ड आएगा। स्लोली डिक्रीज नहीं हुआ क्योंकि अचानक से साइज गिर गया, फिर ऊपर होता था, फिर ऊपर नीचे साइज का होता रहता था, तो ये कह, कह सकते हो आप कि डिक्रीज्ड हुआ, ठीक है। अब tenth question, generation of computer started with the emergence of, ये तो बहुत सारे बच्चों को पता ही होगा, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर्स से। अच्छा, उसके बाद which among the following is associated with first generation computer. अच्छा, फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में बहुत सारे लिखेंगे ये, कुछ लिखेंगे ये, कुछ लिखेंगे ये, तो आप सबको पता ही चला होगा कि क्या आंसर होगा, ऑल ऑफ these answer है, ठीक है। और उसके बाद हम आएँगे ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या है कि मैच कीजिए आप इनमें। इसमें भी एक्चुअली थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, लेकिन आप सबको पता ही होगा इसका आंसर नीचे आप कर लीजिए, बहुत आसान है, ये बहुत आसान है, लेकिन ऑप्शंस में मिसप्रिंट हुआ है, लेकिन छोड़ दीजिए ऑप्शंस को। उसके बाद थर्टींथ क्वेश्चन क्या है, डेस्कटॉप लैपटॉप किसकी एग्जाम्पल है, सबको पता ही होगा ये माइक्रो। बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि ये मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं इसलिए आसान शायद लगते होंगे, तो आसान भी हैं वैसे। फिलहाल अकाउंटेंसी थोड़ा सा टफ आया हुआ है पेपर, क्योंकि अकाउंटेंसी सर ने बोला कि जो ये पोस्ट है ये ACCOUNTS ASSISTANT का है, आसान क्वेश्चंस तो आने के चांसेस है ही नहीं। और अगर हम, अगर मैं चाहता तो इनको आसान क्वेश्चंस देके मैं इसको, इनको खुश भी कराता, तो इसलिए अकाउंटेंसी का पेपर काफ़ी टफ स्टूडेंट्स को लगा। लेकिन स्टूडेंट्स ने अकाउंटेंसी में भी थर्टी बाई थर्टी किए हैं। बहुत सारे हमारे पेड कोर्सेज के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने वन ट्वेंटी बाई वन ट्वेंटी भी किए हैं, वो भी दो घंटों में। उन सभी स्टूडेंट्स को मैं welcome कहता हूं। अब, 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 अब यहां तक तो ठीक है ना, एट थर्टींथ क्वेश्चन तो ठीक है। उसके बाद फोर्टींथ क्वेश्चन, अब फोर्टींथ क्वेश्चन जो है वो क्या है, आप करेक्ट ऑर्डर दीजिए। Four major functions of computer क्या क्या है, बहुत आसान है ये, इसमें बी आएगा इनपुट प्रोसेस आउटपुट स्टोरेज। उसके बाद punching cards were invented by, हाँ ये अच्छा सवाल है, बताइए इन्वेंट किसने किया, हर्मित होलेरिथ। तभी तो बोलते हैं ना होलेरिथ कार्ड्स भी इनको, तभी तो बोलते हैं होलेरिथ कार्ड्स भी बहुत आसान था। और उसके बाद सिक्सटींथ क्वेश्चन ये है कि analytical engine developed during first generation of computer used dash as a memory unit. Sixteenth वाले क्वेश्चंस को है काउंटर व्हील्स आंसर, ठीक है। अब वैसे इनको पहले ये इन, ये, ये, ये थोड़ा गलत भी क्वेश्चन है, developed during first generation of computer, यहाँ पे ये नहीं होना चाहिए था, ठीक है ना, ये लिखना था बिफोर, बिफोर, बिफोर लिखना था ड्यूरिंग के बदले। अब यहाँ तक तो ठीक है। उसके बाद सेवनटीन्थ क्वेश्चन क्या बता रहा है, कंप्यूटर साइज स्मॉलेस्ट किस में था, माइक्रो में था। ये बहुत आसान क्वेश्चन है। एटीन्थ क्वेश्चन जो है <clears throat> उसमें क्या है, computers built before the first generation computer was, वो, वो या वाज या वायर, चलो थोड़ा सा ग्रामेटिकल ये भी हुए हैं। तो बताइए सर एटीन्थ क्वेश्चन को क्या आएगा, आप सबको पता ही चला होगा कि क्या आया, आएगा इसको, इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर्स, ओके। और उसके बाद second generation computer use dash language, बताइए इसका आंसर आप, आप सबके दिमाग में बहुत सारी चीजें होंगी, ये होगा, ये होगा, ये होगा, ठीक है ना, हो सकता है तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन आप याद रख लीजिए सेकंड जनरेशन में ये आंसर आएगा। ये मैंने पढ़ाई हुई है ये चीज़ें, आराम से आप देख सकते हो वो लेक्चर्स। कुछ चीज़ें नहीं पढ़ाई हैं जो कि पेड में है, लेकिन मैक्सिमम चीज़ें मैंने इस टॉपिक के पढ़ाए हुए हैं फ्री में भी, ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है। उसके बाद बताइए ट्वेंटीथ का क्या आंसर आएगा, batch processing became possible in कौन से जनरेशन ऑफ कंप्यूटर में, बताइए, बहुत आसान है, ये फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर में ही बैच आया। अब who developed IC, IC किसने डेवलप किया, बताइए इनमें से कौन सा आंसर है, ये तो पता ही होगा, सबको पता होगा ये, ओके। उसके बाद twenty two question, which of the following is generally costlier, costlier तो सुपर कंप्यूटर ही होगा सर। अच्छा, first generation computer was generally used in scientific applications, twenty third को ए आएगा। उसके बाद ट्वेंटी फोर्थ है, इंडिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर is, ये भी बहुत सारे बच्चों को पता ही होगा। और उसके बाद है world's first super computer is, ये भी आप सबको पता ही होगा। और उसके बाद Napier technology used for calculation called, ये भी बच्चों को पता ही है। First special purpose computer is, बताइए फर्स्ट स्पेशल पर्पस कंप्यूटर कौन सा है इनमें से, तो याद रखना ए बी सी कंप्यूटर, ये जबरदस्त क्वेश्चन है, याद रखना, ठीक है। उसके बाद I B M six fifty, full form of I B M is, ये बहुत आसान है यार, ये तो बोलने की जरूरत नहीं, आप सबको पता ही होगा, international business machine. Z I computer was developed by, Z से होगा उसका नाम जूस, जेड आई जेड से Zeus. Match the following thirtieth question, इसमें भी ऑप्शंस का मिसप्रिंट हो गया है, लेकिन आप आराम से इसको कर सकते हो, बहुत आसान सवाल है। अब अकाउंटेंसी का कुछ पेपर थोड़ा सा बच्चों को ज्यादा टफ नहीं लगा, थोड़ा सा लगा कुछ बच्चों को, सभी बच्चों को नहीं, ठीक है।
अब financial statement are part of, ये आप देख लीजिए, आप, मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बोलूँगा, आप खुद ही चेक कीजिए। मैं फिलहाल पहले अपने पोर्शंस के बारे में बोलूँगा, उसके बाद आप इस वीडियो को रुका सकते हो यहाँ पे और ये क्वेश्चंस कर सकते हो खुद ही, ठीक है। अब ये क्वेश्चंस आप खुद ही ट्राई कर लीजिए, मैं धीरे-धीरे घुमा रहा हूँ। और हाँ, मैं आपको इसके बाद अब ले चलूँगा इकोनॉमिक्स पे, और उसके बाद आपको ले चलूँगा मैं लास्ट पे जीके पे, जनरल नॉलेज पे, क्योंकि वो मेरे पोर्शंस हैं। मैथ में भी सर ने प्रोबेबिलिटी शायद आधा ही चैप्टर पढ़ाया हुआ था, शायद वो नहीं देख दे सके अच्छी तरह क्लासेस पहले हफ्ते। तो ये आप देख लीजिए, ये आप देख लीजिए, ये आप देख लीजिए क्या क्या सवाल आए हुए हैं, ये आप जूम ये रुका सकते हैं। बायोलॉजी सर ने भी काफ़ी ज़बरदस्त पढ़ाया हुआ है, बायोलॉजी सर का बहुत ज़बरदस्त रिस्पांस हम सब टीचर्स में आया हुआ है मेरे हिसाब से। तो आप देख लीजिए बायोलॉजी सर के, अ, क्या किस लेवल के क्वेश्चंस हैं, तो आप देख लीजिए कितने सवाल आपको करने आते हैं और ख़ुद को चेक कीजिए। अगर आपको 120 में 100 आ जाते हैं तो आप बहुत ज़बरदस्त हो, अगर आप 80 भी करते हो तो बहुत ज़बरदस्त है, कम मेहनत करने की ज़रूरत है। अगर 100 में से 60 आते हैं तो फिर बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है भाई। अब इकोनॉमिक्स में देख लीजिए, मैं इसको डिस्कस करूंगा। Factor payment flow is from, बताइए, बहुत आसान है। फैक्टर पेमेंट फ्लो कहाँ से कहाँ है, मैं ये नहीं बताऊंगा, आप खुद बताएंगे। बताइए बताइए, तो आप बताना पड़ेगा मुझे भी। ये फर्म टू हाउस होल्ड है, बहुत आसान सवाल है। Factor payment for land is, land के लिए फैक्टर पेमेंट बताइए कौन सा है, इनमें से कोई नहीं। क्यों? लैंड के लिए रेंट दिया जाता है, तो आंसर कोई नहीं। उसके बाद रियल फ्लो और फिजिकल फ्लो इंडिकेट क्या करता है, बहुत आसान सवाल है ये सारे। वो इंडिकेट करता है दोनों ए और B, flow of goods and services और flow of factors of production, ठीक है। अच्छा, चार सेक्टर मॉडल में जो flow of money external household से इंटरनल फर्म्स के लिए आता है उसको लीकेज बोलेंगे कि इंजेक्शन बोलेंगे, बताइए, बहुत आसान है, इंजेक्शन। ये सारे क्वेश्चन आसान है, मुश्किल इनमें से कोई है ही नहीं है फिलहाल, ठीक है ना। ये जो क्वेश्चंस हैं ना जो हमने आपको दिए हैं ये उतने टफ नहीं है, बहुत बहुत आसान सवाल है तो हमारे हिसाब से फिलहाल, क्योंकि फिलहाल हम ज़्यादा मुश्किल देना नहीं चाहते थे सवाल। तो बताइए competition between firms is maximum in which type of economy, ये सवाल भी बहुत ही ज़्यादा आसान है कैपिटलिज्म में। अब in which type of economy state provides resources to start business but full ownership remains with state, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, 86 को ये भी आएगा, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। उसके बाद इंडिया मिक्सड इकोनॉमी है प्रैक्टिस में, वैसे प्रैक्टिस में क्यों, क्योंकि इंडिया जब हम पढ़ते हैं ना, जब हम पढ़ते हैं ना preamble we the people of India, उसमें सोशलिज्म लिखा है, मगर, मगर प्रैक्टिस में पता चलता है कि मिक्सड इकोनॉमी है। तो यहां तक तो ठीक है। बताइए सर वो क्या होता है, वो तो सर प्राइवेट पब्लिक ये होता है, बहुत आसान है। अच्छा, प्राइमरी सेक्टर सेकेंडरी सेक्टर, इसको मैच the following करके बताइए आंसर क्या होगा। आंसर जब आप ढूंढेंगे तो आपके दिमाग में ये आना चाहिए आंसर, ठीक है, बी।
और उसके बाद रियल जीडीपी फाइनेंशियल ईयर 2020 का, हाँ करंट अफेयर की कुछ चीज़ें हैं, बताइए real GDP to financial year 2020 का कितना है, वो है 4.2%। बहुत आसान है, हर एक चीज़ पढ़ाई हुई है हमने। अब क्वार्टरली ग्रोथ फाइनेंशियल ईयर, इसमें जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें बताइए क्वार्टरली ग्रोथ इंक्रीज हुई है, डिक्रीज हुई है, क्या हुआ है बताइए। 90 का आंसर है सी, कंटिन्यूअसली डिक्रीज हुआ है, एक क्वार्टर दूसरा क्वार्टर तीसरा, कंटिन्यूअसली डिक्रीज हो गया है, ठीक है। और उसके बाद general knowledge with special reference, ये, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आसान थे। तो बताइए बुद्धिज्म डोमिनेटेड रिलीजन किस डिस्ट्रिक्ट में है, बहुत आसान है, इसमें आएगा ए, मतलब Leh. Popular name of Lal Ded क्या है, इसमें आएगा बताइए ललेश्वरी, ठीक है। ये अब इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी प्रॉब्लम एक सवाल में, इसको अच्छी तरह लिख लेना था, यहाँ पे बोथ ए एंड सी लिखना था, ये भी मिसप्रिंट है, आप मान सकते हो उसको, क्योंकि ये दोनों थे नाम, तो ये भी मिसप्रिंट ही है। उसके बाद है नाइन्टी थर्ड है Hamza Makhdumi is also known as, ninety third को आएगा ये भी, ये भी, ये भी, तो डी आएगा। आसान सवाल है ये, बहुत आसान है। Popular name of Chewang Norphel, बताइए, आपने पढ़ा भी होगा शायद, ये बहुत आसान है, कहीं ना कहीं से तो पढ़ा ही होगा, आइसमैन इसको बोलते हैं। अब विच, ये सारा जनरल नॉलेज अब जे एंड के के रिलेटेड है सारा कुछ, okay. Which among the following is the famous computer scientist of J and K, इनमें से कौन है भाई, वो है सुभाष काक। तो नाइन्टी सिक्स्थ को आंसर क्या है, उसका आंसर है ऑल ऑफ एबो। क्यों? क्योंकि इन पर्सनालिटीज ने रिसीव किया है पद्मश्री अवार्ड, इन सबने रिसीव किया है, जे एंड के के हैं ये। फिर है नाइन्टी सेवन्थ क्वेश्चन, जिसका आंसर मैं पहले बता दूंगा आपको। चलो पहले आप देख लीजिए क्वेश्चन आंसर क्या होगा। आंसर है सी, बोथ, मतलब ये भी ये भी। जे एंड के के बंदे जिन्होंने पद्म विभूषण अवार्ड लिया है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है सर, इसको सतीश धवन को कभी भूलना नहीं आप। अच्छा, women scientist of J and K is, बताइए कौन सी है वुमेन साइंटिस्ट जे एंड के की, ये सभी हैं, तो इसलिए आंसर आएगा ई। अच्छा, उसके बाद है ninety ninth question, India's first female base jumper from J and K is, कौन है बताइए, वो आंसर आएगा सी, आंसर आएगा सी, अचाना सरदाना। उसके बाद है youngest kick boxing champion in the world from J and K is, बताइए कौन है वो, आंसर आएगा तजमुल इस्लाम। और उसके बाद first women trainee of India in scuba driving, for scuba diver sorry from J and K is, वही है सर, नाम है सेम सेम, ए आएगा 101 को क्या आएगा ए।
अचाना सरदाना। उसके बाद अच्छा current capital sorry captain of J and K cricket team कौन है बताइए। आंसर आएगा परवेज रसूल आपके दिमाग में। कौन से टेंपल डेडिकेटेड है to Lord Shiva J and K का? अमरनाथ है, ये है, ये आपको याद रखना है कि सभी है, सभी है, ठीक है, ऑल ऑफ the above आएगा वन हंड्रेड थर्ड को डी आएगा। उसके बाद है which among the following is related to Buddhism, बताइए। वन हंड्रेड फोर्थ ये क्वेश्चन यहाँ पे लिख लेना था, ठीक है। तो बताइए कौन सा है बुद्धिज्म के रिलेटेड, तो आंसर आएगा सभी, all of the above. Popular name of Iqra Rasool cricketer of Jammu and Kashmir की है वो, उनका पॉपुलर नेम क्या है? बारामूला की सुपर गर्ल। अच्छा, पहला जम्मू कश्मीर का क्रिकेटर जिसने रिप्रेजेंट किया इंडिया को इन इंटरनेशनल क्रिकेट, इनमें से बताइए वो कौन सा पहला है जिसने किया, तो आंसर होगा वन हंड्रेड सिक्स्थ क्वेश्चन को ए, परवेज रसूल। अच्छा बताइए lieutenant governor of Jammu and Kashmir union territory कौन है, वो आप सबको ही पता ही होगा, मुर्मू। उसके बाद है वन हंड्रेड एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है? First PM of Jammu and Kashmir after independence was. ये बहुत आसान क्वेश्चन है, मतलब ये सारे क्वेश्चन आने चाहिए, बहुत हद से ज्यादा आसान क्वेश्चन है, मेहरचंद महाजन। उसके बाद है बाय which amendment वजीर आजम और सदर रियासत वाज नेम्ड एज सीएम, ये तो बहुत आसान है भाई, सिक्स्थ अमेंडमेंट तो दुनिया को ये पता है, मतलब सबको ये पता है। उसके बाद वन हंड्रेड टेंथ क्वेश्चन है, अब देखो ना दूसरे टेस्ट में लेवल बढ़ेगी, डिफिकल्ट क्वेश्चंस आएंगे, फिर तीसरे टेस्ट में और डिफिकल्ट क्वेश्चंस आए थे आएंगे। ये पहला टेस्ट था तो हमने सोचा पेड वालों को ज़्यादा दबाव नहीं चल पड़ना चाहिए था, लेकिन हम शॉक हुए जब हमने उनका रिजल्ट देखा। कुछ बच्चों ने दो घंटों में से भेजा ओनली 45 मिनट्स, मतलब 45 मिनट्स में पेपर करना पूरा, और मैं तो मतलब मैं तो शॉक हुआ। अब यहाँ तक तो ठीक है। और हाँ, जो पेड हमारे बच्चे हैं, इंशाल्लाह मैं चाहूँगा आप सबको, आप सबको, आप जो फ्री में पढ़ रहे हो सब आप कामयाब हो जाए, लेकिन जो पेड वाले हैं हम चाहते हैं कि हम उनका रिजल्ट फिर आगे दिखाएं, ताकि आगे पता चले कि कौन से बच्चे हमारे पेड कोर्स से सिलेक्ट हुए हैं, कौन से नहीं। तो हम इसीलिए डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं, क्योंकि हमारा, हमारा मोटिव ही कुछ और है कि उनकी सिलेक्शन कराना। अभी तो हम उस लेवल की कोचिंग वहां पे भी नहीं करा रहे हैं, क्योंकि अभी पता ही नहीं कब होगा पंचायत अकाउंट असिस्टेंट। काश के होता जल्दी तो हम फिर उस लेवल की कराते आगे जल्दी। अभी भी उनको बीच बीच में थोड़ा सा, उनको भी बेचारों को छः लेक्चर से कभी पाँच, कभी तो किसी दिन तीन ही मिलते हैं, तो उनके साथ भी थोड़ा सा होता है, क्योंकि अभी हम ज़्यादा प्रेशर नहीं, और वो भी चाहते हैं कुछ बच्चे के सर छुट्टी दे दो ताकि रिवाइज करें हम एग्जाम के लिए। तो चलिए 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 आगे चलते हैं हम।
वन हंड्रेड नाइन्थ क्वेश्चन पे पहुँचे थे ना हम, हाँ उसके नहीं नहीं one hundred tenth question, last PM CM of Jammu and Kashmir कौन है भाई? वो है, आंसर आपको पता ही होगा, वन हंड्रेड टेंथ को आंसर है जीएम सादिक। अच्छा, last president and first governor of J and K was, बताइए इसका आंसर करण सिंह। अच्छा, youngest CM of J and K, ये बहुत आसान सवाल है, मतलब मुझे लगता है आप सबको ये आते होंगे, उमर अब्दुल्ला। और उसके बाद है one hundred third thirteen question, who is known as Sher Duggar. देखो शेर डुगर मैंने बोला यहाँ पे, ठीक है, उसके ऊपर भी डुगर लिखा है, तो अब आप बोलोगे इन दोनों में कौन है, तो इसलिए पूरी तरह प्रिपरेशन करके जाना होता है, प्रेमनाथ डोगर, डोगरा। और उसके बाद वन हंड्रेड फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, only women chief justice of Jammu and Kashmir high court कौन है, कौन है, कौन है, शायद ये भी आपको पता ही होगा, गीता मित्तल। आसान क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। फिर first chief justice of Jammu and Kashmir high court was, तो बताइए इसका आंसर क्या है, कुंवर सेन। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप अपना रिजल्ट भी नीचे देख लीजिए, आ, दे दीजिए कि आपके कितने आंसर क्वेश्चन सही हुए, कितने क्वेश्चन गलत हुए, ठीक है, आप अपना रिजल्ट भी दे दीजिए। और हो सकता है मैंने जल्दी जल्दी में कोई ऑप्शन गलत भी दिया हो तो आप मुझे करेक्ट कीजिए अगर हो गया हो, ठीक है। अच्छा, वन हंड्रेड सिक्सटीन्थ क्वेश्चन क्या है, वो है main support of Chain Singh is, क्योंकि अच्छी तरह हो सकता है, कभी कभी होता है ना कि पूरी तरह क्वेश्चन ना पढ़ के कहीं और ख्याल होता है तो टिक, टिक दे देते हैं आधा क्वेश्चन करके, ये टीचर भी कर सकता है, स्टूडेंट भी कर सकता है। तो main support of Chain Singh is, बताइए चैन सिंह जो है उसका मेन सपोर्ट क्या है, ये भी बहुत ज़्यादा बच्चों को पता ही होगा क्योंकि इसका बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है जम्मू एंड कश्मीर में। तो बताइए चैन सिंह का सपोर्ट क्या है, ये है, ये है कि ये है, इनमें से कोई नहीं है, आप सबको लिखना है नीचे क्या है। और उसके बाद वन हंड्रेड सेवनटीन्थ क्वेश्चन जो है वो क्या है कि who among the persons of J and K is currently coach of Kerala Blasters football club, तो आंसर आसान है, इशफाक अहमद। उसके बाद role of Parvez Rasool in cricket, बताइए क्या है, दोनों A and B, right hand bat भी, राइट आर्म ऑफ ब्रेक भी, वो ऑलराउंडर है, ऑलराउंडर ऑप्शन होता तो वो भी चलता, ठीक है। और फिर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है who among the following shooters from J and K represented India in 2016 Rio Olympics held in Brazil, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर है चैन सिंह, जो ऊपर आपने देखा था। और मैच the following कीजिए और बताइए इसका आंसर, ठीक है। चलो मैं बता ही देता हूं इसका आंसर, नहीं काफी इंटरेस्टिंग सवाल है, आप इसको आराम से कीजिए, कीजिए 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 कीजिए। तो अब तक, तब तक मैं कुछ बात बोलूंगा, आपको मैं एक मिनट दूंगा क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। बताना यह है मुझे कि आप नीचे अपना स्कोर सारे के सारे बच्चे कमेंट करेंगे और आप, आप अपने आप को देखोगे कि आप कहाँ पे हो। बहुत आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा मुश्किल नहीं, लेकिन हाँ जो पेपर आने वाला है अब उसमें आप थोड़ा सा देखोगे कि मुश्किल सवाल है। उसके बाद जो पेपर आएगा और मुश्किल सवाल है, आप देखोगे, आपको हम दिखाएंगे। उसी दिन नहीं दिखाएंगे जिस दिन एग्जाम होगा, कम से कम चार पाँच दिन के बाद हम जब फ्री होंगे हम आपको दे देंगे।
और फ्री में भी बच्चे पढ़ सकते हैं। अभी आपका एग्जाम नहीं आया इसीलिए हमने रोक दिया आपको लेक्चर देने। और ऊपर से प्रेशर बहुत है पेड कोर्सेज का, प्रेशर इतना है कि हम उन सबको बच्चे, हम उन बेचारों को हैंडल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं, मतलब 1200 स्टूडेंट्स आ गए हैं। 1200 स्टूडेंट्स को हैंडल करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो गया है, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया। तो यहाँ तक तो ठीक है, चलिए देख लीजिए आप इसका आंसर मैं आपको लास्ट में बता दूंगा। पता है क्या है? ये है इसका answer, none of the above. ठीक है, अब आप नीचे कमेंट कीजिए आपने इतने क्वेश्चंस में जितने हमने आपको दिए कितने किए, और बाकी पेपर्स भी आप देख लीजिए और अपना स्कोर टोटल में आप दे दीजिए नीचे। ठीक है, और आप बताएंगे हमें कि कौन सा टॉपिक हम आपको बना के देंगे, हम आपको बना के देंगे। ओके, सभी खुश रह लीजिए, बाय।